हलो फ्रीड्स मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल संध्या सीलाइ डिसाइन पर फ्रीड्स आज की इस वीडियो में हम लोग लेडिस पैंट की कटिंग सीखने वाले हैं अब रखने के बाद इसमें हमको नाप लगानी है तो इसको हम क्या करेंगे सबसे पहले यहां से अपनी लेंध निकालेंगे तो देखो, सबसे पहले हमको ऊपर की साइट से नीचे, यानि कि जो हमने फोल्ड लिकिया थो उपर से हमारा कपड़ा बराबर नहीं था, तो पहले हमको इसको बराबर करने के लिए एक लाइन लो कर लेनी है, अगर आपका बराबर है तो फिर कोई बात नहीं, इस तरह से ये बेल्ट के लिए तो यह हमने दो इंच पर निशान लगाया और इसी निशान से यहां पर हमको एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से तो यह उपर का हमने बेल्ट निकाल लिया हम अलग से बेल्ट नहीं लगाते इसमें साथ में कट करते हैं अब हमने जो बेल्ट निकाला व यहां पर निशान लगा लिए तो मैंने 38 इंच पर निशान लगाया है उसके बार नीचे की तरफ हमको 2 इंच फोल्ड करने के लिए यानि की मुहरी के लिए हमें कपड़ा ले लेना है तो इस तरह से यहां पर हमने 2 इंच नीचे भी ले लिया कपड़ा और 2 इंच उपर तो यह हमारे लंबाई निकल आई, तो सबसे पहले हमको यह लंबाई यहाँ पर टोटल लेनी है, और दो इंच उपर बेल्ट के लिए और दो इंच नीचे फोल्ड करने के लिए मुहरी, इस तरह से यह हमने यहाँ पर लंबाई निकाल ली है, तो फ्रेंट्स अब इस तरह से लंबाई निकालने के बाद, अब हम यहाँ पर उपर के तरफ कमर के लिए निसान लगाएंगे, तो जितनी भी आपकी कमर है, उसका हमें चौथा भाग कर लेना है, और एक इंच प्लस कर लेना है, तो जैसे कि मेरी यहाँ पर कमर है, 36 इंच, 36 इंच का चौथा भाग किया, तो 9 इंच आया, यह हमने 9 इंच पर निशान लगाया, अब 9 इंच पर निशान लगाने के बाद, एक इंच हमें यहाँ पर और ले लेना है, लूजिंग के लिए, तो यह हमने 1 इंच बढ़ा के एक निशान लगाना है, इस तरह से, तो यह हमारा हो गया 10 इंच, ठीक है, इस तरह से यहाँ पर एक लाइन ट्रो कर लेनी है, अब इसी निशान से नीचे की तरफ एक लाइन खींच नी है हमको, तो वहीं से हमको अपना इंची टेप रखना है, इस तरह, और जितना हमने इधर लंबाई लिए है, उतने ही इंच नीचे की साइड भी ले लेंगे, तो हमने यहाँ वहाँ पर 9 में 1 इंच प्लस किया 10 इंच आया, तो यहाँ भी हम यहाँ पर 10 इंच पर एक लाइन खींच देंगे इस तरह से, तो यह हमारी एक लाइन हो गई, अब इसके बाद इधर साइड हमें एक लाइन खींचेंगे, यहाँ से यहाँ तक, ऐसे, ठीक है, तो यह लाइन हम कितनी लेंगे, जितनी भी हमारी कमर है कमर का हम यहां पे तीसरा भाग कर लेंगे तो हमारी कमर यहां पे है 36 36 का तीसरा भाग करेंगे 12 इंच आएगा यहां पे हमने 12 इंच किया तो यह आपको अपने कॉर्डिंग अपने हिप क्या नाप ले लेना है उसके बाद यहां पे इस तरह से निशा करना है जो आमने यह निशान लगाया 12 इंचपी यहां पर हम इसका सेंटर निकाल लेना है आप इन्हें निशानों से हम से थक oraline खीड लेंगे पूरी बराबर से तो इस तरह से आपको इंची टेप रखना है और यह लाइन की है तो यह हम faculty पर विल्कुल सेंटर पर एक की है तो इतना करने के बाद आप हमको अपना इंची टेप लेना है और जो हमने बेल्ट ऊपर निकाला है बेल्ट छोड़ के नीचे वाली लाइन से अपना इंची टेप रखना है और नीचे की तरफ मोहरी छोड़ के नीचे की तरफ जो हमने लाइन कीची है वहाँ पर से हमको इसका सेंटर निकाल लेना है तो यह सेंटर हमने क्यों न नाप का निसान लगाएंगे जिससे कि हमारी यहां फिटिंग आएगे अच्छी ठीक है तो इस तरह से यह हमने यहां पे इसका सेंटर निकाला और जितना भी आपका नीर राउंड का गुलाई है तो उसका हम क्या करेंगे हाफ कर लेंगे पहले तो हाफ करेंगे हाफ करने के फिर से उसका हाफ कर देंगे यानि कि चौथा भाग कर लेंगे इस तरह से यह हमने यहां पे चौथा भाग निकाल लिया है तो यह आया है हमारा साड़े चार इंच अठारा इंच था तो अठारा इंच का हम हाफ करेंगे तो नौ इंच आएगा अब नौ इंच का हाफ करें अब हम नीचे की तरफ यह जो जितना बचा है यहां से यहां तक एक बिल्कुल सेंटर निकाल लेंगे और यह सेंटर निकालने के बाद जैसे हमने वहाँ पे साड़े चार इंच निशान लगाया है तो यहां पर हम 1 inch कम कर देंगे तो यहां पर हम 3.5 इंच पर लगा लेंगे तो आपका नी राउंड ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है तो उसी के according आपको यहां पर 1.5 इंच पर निशान लगाए अब नीचे के तरफ मोहरी का निशान लगाएंगे तो आपके जितनी मोहरी रखनी है तो मुझे यहाँ पे 12 इंच की रखनी है तो 6 इंच आफ कर देंगे उसका और हाफ करने के बाद यहाँ पे हम हाफ-ाफ दो लाइन के दोनों साथ 3-3 इंच पर निशान लगा लेंगे अब इन निशानों को यहां से यहां तक ऐसे मिला देना है इनको बराबर से तो इस तरह से यह हमको यहां पे इसको मिला देना है सारे निशान यह हमने कंप्लेट कर लिया इतना यह देखिया अब हम इसको क्या करेंगे जैसे हमने यहां पे निशान लगाया वैसे ही इसको अब हम कट कर लेंगे तो इसको हमको बराबर सी कट कर लेना है तो देखो ये हमारा नीचे तक पूरा कपड़ा था ना जो नीचे से फोल्ड करना है तो यहां तक एक लाइन खीच लेनी है और अब हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे तो देखिए इस तरह से जैसे हमने निचान लगाया सेम वैसे इसको हमने पूरा कट कर लिया है अब कट करने के बाद इसको हम पिन से सिक्योर कर देंगे जिससे हमारे दोनों कपड़े बराबर में रहेंगे और इसको रखने तो अब हमने इसको सिक्योर कर दिया इसको साइड पार्ट है जो अभी हमने कट किया है इसको हम उसी कपड़े के उपर विठा लेंगे इस तरह से उसके उपर हमको इसको रख लेना है और ऐसे रखनी के बाद अब हम इसमें कटिंग करेंगे बैक पार्ट के तो देखो एक साइड से हमारा पूरा बराबर रहेगा लेकिन एक साइड हमारा चेंज होगा ठीक है इधर साइड हमारा चेंज होगा तो क्या चेंजिस होने है यहाँ पे हमने दो इंच बढ़ा है तो जो लाइन से है हमारा दो इंच बढ़ा हुआ आगे की साइड भी हमें दो इंच यहाँ पे यह हमने टो इंच बढ़ाया और नीचे तक लाइन खींच देनी हैं इस तरह और यह दितने लाइन के बाद आप देखो नीचे की तरब क्या करना है। दो इंच हमें यहां पे भी हर जगह से बढ़ाना है तो आपका यहां पे कोई भी साइज है हर जगह बस सिर्फ दो इंच हर साइज में हमें यहां पे नीचे दो इंच ही बढ़ाना है ठीक है तो इस तरह से यह हमने बढ़ा लिया और यहां पे अब हमको लाइन की जैसे हमने निशान लगाया है ऐसे ही यहां पर हम इसको ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे तो इस तरह से हमने लाइन ड्रॉ कर लिया आप देखो क्या करना है हमको इतना नीचे का हमारा पूरा कंप्लेट हुआ अब हमने यहां पर दो इंच बढ़ाया तो दो इंच हमको ऊपर की साइड बढ़ाना है बैग पार्ट को तो दो इंच हमने यह बढ़ाया फ्रेंट पार्ट हमारा दो इंच बढ़ा नहीं है लेकिन बैग पार्ट हमको बढ़ा लेना है और इस तरह से हमको इ नीचे की साइड उत्रेगा नहीं इसलिए हमको यहां पर बढ़ाना होता है और इधर साइड हमारा सेम उतना ही फ्रेंट पार्ट के जितना रहेगा और हम इसकी अब कटिंग कर लेंगे जैसे जैसे हमने यहां पर निशान लगाया है तो इस तरह से यह हमने शारी कटिंग कर लिया है आप अगर ऐसे ही कट करोगे तो आपका भी पैंट भी खराब नहीं होगा आप बिल्कुल आसानी से बना सकोगे यह हमारा फ्रेंट पार्ट और बैग पार्ट अब हम इसके स्टिचिंग कैसे करते हैं तो चलिए यह सीखते हैं तो देखो सबसे पहले हमको क्या क था यहीं पर हमQ को क्या करने हैं हाफ इंच मार्चिन साइट में छोडते हुए इस तरह से इसमें सिलाई लगा लेनी हैं यहां पर रिखन लजा लगा लेनी हैं तो इस तरह इसमें यहां पर शिलाई रिया है ऐसे ही हमने back part का भी आशन जोड लिया है दोनों का अब इन आशन को जोडने के बाद क्या करेंगे यह जो हमारा back part है इसको हम पुरा open करके इस तरह से बिचा देंगे और जो हमारा front part है इसको हम उसके ऊपर ऐसे ही रख लेंगे बराबर शे इस तरह से हमने रखा सीधा साइड हमको दोनों के अंदर रखने है और रखने के बाद आप देखो यह जो हमारा फ्रेंट पार्ट बैक पार्ट है इसको पहले हम बिल्कुल इदर साइड वाले सिलाई लगा लेंगे ऐसे मिलाते हुए और हाफ इंच छोड़ते हुए कपड़ सिलाई लगा लेना है इस तरह से हमने दोनों साइड सिलाई कंप्लेट कर लिया आप देख सकते हो इसकी स्टिचिंग बहुत ही इसी तरीके से और बहुत ही जल्दी कंप्लेट हो जाती है अब हम यहां पे बीच में सिलाई लगा लेंगे तो यह हमारा फिटिंग वाला शिल यह हैं हमारी मोहरी को क्या करना है हमने दो इंच यहां पर इस्ट्रा लिया हुआ था तो जितना हमने दो इंच इस्ट्रा लिया हुआ था उसको हम दो इंच ही अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे पहले तो तो इसको हमको बराबर से फोल्ड करना है इस तरह से तो देखो इस तरह से यह हमने यहाँ पे अंदर की तरफ दो इंज कपड़ा फोल्ल कर दिया है फोल्ल करने के बाद अब हम आगे की साइट से फोल्ल कर देंगे और यहाँ पे पूरे गुलाई में हमें यहाँ सिलाई लगानी है तो यहां पे हमको ऐसे ही पूरे गुलाई में सिलाई कम्प्लेट कर लेनी है इस तरह से यह हमारी मोहरी कम्प्लेट हो जाएगी सेम इसी तरह से दूसरी वाली मोहरी भी कम्प्लेट कर लेंगे जैसे हमने यह वाली मोहरी कम्प्लेट किया है तो इसको भी कर लेते हैं इस तरह से ये हमने दोनों मोरी कम्प्लीट कर लिया आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से हमारा पैंट बनके कम्प्लीट होगा अब हमारा उपर की साइड बेल्ट बच्चा हुआ है तो बेल्ट कैसे बनाना है दो इंच हमने यहां के लिए भी कपड़ा इस्ट्रा लिया हुआ था तो दो इंच में हमको यहां कपड़ा पूरा फोल्ड कर देना है फोल्ड करने के बाद देखो हमको क्या करना है फिर से कटे हुए भाग को अंदर की तरफ फोल्ड करना है और इसको हमको उल्टे साइड फोल्ड करना है और ऐसे ही पूरे गोलाई में हमें यहां सिलाई लगा लेनी है और दो इंच हमने यहां कपड़ा लिया था तो 2 इंच पर ही हम यहां पूरे में बेल्ट बनाएंगे तो ऐसे आफ मों को बराबर से यहां सिलाई लगा लेनी है तो थोड़ा सा हमारा बेल्ट में सिलाई लगाना थोड़ा सा टफ हो जाता है क्योंकि ये गुलाई हमारी पीछे साइट कपड़ा जादा रहता है तो इसलिए हमको इसको बराबर से लगानी होती है अच्छे से अब देखो हमने सारी सिलाई लगा लिए यहां पर हमने इतना दो इंच छोड़के रखा हुआ है तो यह क्यों छ है उसमें से बारा इंच माइनस करना है और माइनस करने के बाद आपको उतनी ही लाश्टिक ले लेनी है इस तरह से यह हमने यहां पर लाश्टिक निकाल लिया है अब लाश्टिक को हम पिन की सायता से सिक्योर कर लेंगे और सिक्योर करने के बाद अब हमको इसको लाश्ट से हमें निकाल लेनी है तो देखो इस तरह से यह हमने इसको निकाल लिया है अब हम पिन को हटा देंगे और इसको हटाने के बाद जैसे हमने इसको अंदर डाला है डालने के बाद इस लाश्टिक को हमको ऐसे मिलाना है दोनों को ऐसे बराबर शे रखना है एक दूसरे के उप इस तरह से ये लाश्टिक complete करने के बाद अब जो लाश्टिक थी हमारी पूरी अंदर कर देंगे अंदर करने के बाद यहाँ पे हमने शिलाई नहीं लगाया था अब हम क्या करेंगे अपनी चुनट जो भी है हमारे बेल्ट में उस चुनट को बराबर से रखना है पूरे ही लाश्टिक के उपर ऐसे तो देखो इस तरह से हमको बराबर से रखना है और back part और front part बिल्कुल center पे रहेगा और जो side वाली सिलाई है वो बिल्कुल side की center पे रहेगा और ऐसे ही अब हमको lastik को secure कर देना है एक बार बीच से सिलाई चला के तो देखो सबसे पहले हमको इसको ऐसे रखना है रखने के बाद इसको हमको कपड़े को खीचना है यानि कि lastik के साथ कपड़े को खीचना है और पीचे से भी खीचते जाना है और यहां पे शिलाई complete कर लेनी है तो इस तरह से हमने शिलाई complete कर लिया है तो इस तरह से यह हमारा सारा शिलाई complete हो गया है पूरा plazo band complete हो गया है I hope आपको समझ में आया होगा जहां पर भी नहीं समझ में आया है आप मुझसे कमेंट करके पोच सकते हो मैं उसका एंसर जरूर दूँगी या फिर अगले वीडियो में आपको समझाने की कोसिस करूँगी तो इस तरह से आप कम बनाओगे तो आपको आसानी से पैंट तयार हो जाएगा I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लेज वीडियो को लाइक, सेयर, चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में थे